हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो आज की वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए, ठीक है ना? वो बच्चे जो पढ़ाई करते हैं, वो बच्चे जो पढ़ाई नहीं करते, सबके लिए बहुत ज़रूरी है बेटा। कुछ चीज़ें जो मैं आप लोगों को बताऊंगी कि एग्जामिनर जो है वो पेपर जब चेक करते हैं, आप लोगों के जब पेपर बोर्ड के होते हैं और जब बोर्ड में आते हैं चेक होने के लिए स्कूल में, तो क्या-क्या चीज़ें एग्जामिनर देखता है। इतना टाइम तो उसके पास होता नहीं है कि वो पूरा पेपर आपका पढ़ने बैठेगा या पूरा पेपर देखेगा कि हाँ बच्चे ने क्या-क्या लिखा है। तो कुछ चीज़ें स्मार्टली तरीके से आपको करनी है। एग्जामिनर वही वही चीज़ें देखता है कि आपने करी हैं या नहीं करी हैं और मार्क्स दे देता है, ठीक है। तो उसी के ऊपर हम बात करने वाले हैं। जो मेजर थ्री रूल्स हैं उसके ऊपर बात करूंगी मैं कि कौन से थ्री रूल्स हैं जो आपको फॉलो करने ही करने हैं। उसके अलावा जो एक दो चीज़ एक्स्ट्रा होंगी वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो। फर्स्ट चीज़ देखिए, जो फर्स्ट रूल, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है, आपकी राइटिंग। क्या चीज़ है आपकी राइटिंग, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि मैम राइटिंग तो अच्छी नहीं है, तो बेटा राइटिंग अच्छी बनानी पड़ेगी। जो राइटिंग है ना वो टीचर को एक बच्चे का चेहरा दिखाती है कि वो बच्चा पढ़ाई में कैसा है, अच्छा है या फिर ख़राब है। तो अगर राइटिंग आपकी अच्छी होगी तो कोई नालायक और कोई डल बच्चा भी होगा ना, अगर उसकी राइटिंग बहुत सुंदर है तो टीचर को ये अंदाज़ा हो जाता है कि हाँ बच्चा पढ़ने वाला है। अच्छी राइटिंग जो है वो पढ़ने वाले बच्चे की निशानी होती है, इंटेलिजेंट बच्चे की निशानी होती है, ठीक है। तो फर्स्ट चीज़ कि आपको राइटिंग पर फोकस करना ही करना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। राइटिंग अच्छी बनानी है पेपर में, चाहे आता हो ना आता हो, लेकिन राइटिंग बेस्ट होनी चाहिए, ठीक है। सेकंड सेकंड चीज़ है कि आपको सीरीज़ वाइज जो है वो आंसर्स लिखने हैं। सीरीज़ वाइज, अब सीरीज़ वाइज क्या होता है मैम? सीरीज़ वाइज का मतलब तो हमें पता नहीं है। तो बेटा सीरीज़ वाइज का मतलब सिंपल, इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। सिंपल कि आपको जैसे क्वेश्चन आ जाता है, जैसे क्वेश्चन है first, second, third, fourth, fifth, sixth, ऐसे करके आपके पास क्वेश्चन नंबर्स हैं, है ना। तो आपको मान लीजिए कि आपको इसके अंदर से फोर्थ क्वेश्चन आता है और सिक्स्थ क्वेश्चन आता है, ठीक है। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फिफ्थ नहीं आता। तो मैंने आप लोगों को बताया है कि अगर आपको जो क्वेश्चन आता है पहले वही स्टार्ट करें। तो अगर आपके पास ये क्वेश्चन पेपर है, यहाँ पर ये शीट है, आप यहाँ पर पहले क्या करते हैं कि यहाँ पर आप पहले जो है वो सिक्स्थ का आंसर लिख देते हैं, फिर उसके बाद आप फोर्थ का आंसर लिख देते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर सिक्स्थ का आंसर पहले लिखने के बाद आप जब फोर्थ का लिखोगे ना तो आप बैकवर्ड जा रहे हो। तो यहाँ एग्जामिनर जो है ये चीज़ देख लेता है कि बच्चा जो है आगे जाके फिर पीछे आया, तो मतलब इसने चीटिंग वीटिंग करके ये चीज़ करी है। तो ये बहुत बड़ा बैड इम्पैक्ट डालता है आपकी पढ़ाई के पेपर के ऊपर कि हाँ एग्जामिनर को ये मेंटालिटी होती है कि अगर पीछे जाके वापस अगर इसने लिखा है कुछ तो इसको ज़रूर आता नहीं होगा ये चीज़, इसने इधर उधर से देख के ही ये चीज़ करी होगी, पहले जगह छोड़ती होगी, ठीक है। तो इसलिए हमेशा थोड़ा सा स्मार्टली काम करें, हमेशा पहले फर्स्ट लिखें। जैसे कि आपका ये शीट है ना, ये आपका शीट है और यहाँ से आपको एक पेपर लिखना है, तो पहले फोर्थ क्वेश्चन आता है तो फोर्थ यहाँ पर फोर्थ लिखिए और यहाँ पर उसका आंसर लिखना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद फोर्थ के बाद आपको सेवन्थ आता है, फिर इलेवेंथ आता है। तो सेवन्थ का आंसर जैसे आपको आता है तो यहाँ पर सेवन्थ लिख के यूँ यूँ करके लिख दीजिए, ठीक है। बाई चांस आपको फिर उसके बाद, क्योंकि ऐसे रहता है कि आप जब सीरीज़ वाइज कोई क्वेश्चन करते हो ना तो वो चीज़ ठीक रहती है। उसके अलावा मैं एक चीज़ और कि अगर आपने ये क्वेश्चन पेपर जो है यहाँ पर शीट है, आपको दूसरा तीसरा चौथा नहीं आता, पाँचवा आता है, तो आप क्वेश्चन नंबर देख सकते हैं। अगर क्वेश्चन जो है वो एक मार्क्स का है तो आपको एक लाइन की ज़रूरत है, तो यहाँ पर आप एक नंबर डाल के एक लाइन छोड़ दीजिए। फिर उसके बाद अगर तीसरे क्वेश्चन पर आपकी जो है वो तीन मार्क्स का है तो आपको तीन लाइनों की ज़रूरत है, तो ऐसे करके तीन लाइन्स छोड़ दीजिए, जगह छोड़ दीजिए और आगे फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाइए। तो ऐसे करके आपको क्वेश्चन करना है, सीरीज वाइज बनाना है बेटा, बीच बीच में छलांगे नहीं मारनी है, ठीक है। तो इससे बहुत ही बुरा इंपैक्ट पड़ता है, इस चीज़ का ध्यान रखना है, ओके। उसके बाद में थ-, जो थर्ड पॉइंट, जो बेसिक और थर्ड पॉइंट है जो आपको as it is, as it is जो है आंसर लिखना है। अब एज इट इज़ का मतलब ये नहीं है कि सेम जो गाइड में लिखा है वही आपको चेपना हो अपने पेपर में, नहीं, ऐसा नहीं है। मान लीजिए कि क्वेश्चन जो है वो इंडिपेंडेंस से है रिलेटेड, इंडिपेंडेंस से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है, इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया से रिलेटेड है, ठीक है, तो आपको इसका आंसर लिखना है। तो आपका जो आंसर होगा ना, जो आप यहाँ पर आंसर लिखोगे उसके अंदर इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया वर्ड्स जो हैं वो आने चाहिए, इंडिपेंडेंस से रिलेटेड जो वर्ड्स हैं वो आने चाहिए, इंडिया आना चाहिए। उससे मिलते जुलते शब्द अगर आ रहे होंगे आपके आंसर में तो एग्जामिनर को पता लग जाएगा कि हाँ इस बच्चे को इस क्वेश्चन से रिलेटेड आंसर थोड़ा बहुत तो आता ही है, बिल्कुल ज़्यादा ये नहीं है कि ज़ीरो है, ठीक है। तो यहीं से उसको अंदाजा आ जाएगा कि हाँ क्वेश्चन का आंसर इसको थोड़ा बहुत आता है, चाहे आपने कम लिखा हो ज़्यादा लिखा हो जैसा लिखा हो वो आपको मार्क्स दे देगा, ठीक है। तो ये थर्ड बेसिक पॉइंट ये हो गया कि क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है जो बनता हो। कई बार ये होता है कि बच्चों को आता नहीं है, वो कुछ भी घुसा देते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, बना बना के लिखिए, उसके बारे में जो पता है वो लिखिए, लेकिन एज इट इज़ मतलब कि आंसर आपका उससे मिलता जुलता ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। कि क्वेश्चन ये नहीं है इंडिपेंडेंस का आ रहा है और आप रिपब्लिक डे का आंसर लिख रहे हो, ऐसे नहीं करना है, ठीक है। तो ये चीज़ आई थिंक समझ आ गई होगी। फिर जो और मतलब कि और बेसिक रूल जो चीज़ है, बेसिक चीज़ जो है, एक ये होती है कि कटिंग नहीं करनी है, ठीक है, ये एक्स्ट्रा रूल्स में आ जाता है, कटिंग बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है। एक चीज़ और है कि डायग्राम का यूज़ करना है, डायग्राम्स का यूज़ करना है, ठीक है। डायग्राम्स आपको मैंने बता रखे हैं कि बबल वाले डायग्राम यूँ करके यूज़ कर लिया करें, जो चीज़ें आएंगी आप लोगों को। डायग्राम्स जो है वो अच्छी भूमिका निभाते हैं आपके उसमें ओवर राइटिंग और जो आपका एग्जाम होता है, ठीक है, ताकि एग्जामिनर को पता लग जाता है कि हाँ बच्चे ने जो है डायग्राम वगैरह बनाए हैं तो इसका जो पेपर है मतलब इसको अच्छे से करना आता है, तो एग्जामिनर खुश हो जाता है, आपको मार्क्स जो है वो अच्छे दे देता है, ठीक है। कटिंग नहीं करनी है, बाई चांस आप यहाँ पर एक पेपर लिख रहे हो और आपको ये चीज़ जो है आपने यहाँ पर लिखी और आपको नहीं आ रही है तो आपको यूँ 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 करके चमकानी नहीं है, सिंपल यूँ एक लाइन मार दीजिए, अदरवाइज कटिंग ना भी करें तो चलेगा, सिंपल आप इसको लिखते जाइए, ठीक है। गलत हो गया कोई बात नहीं, लिखते जाइए, कटिंग मत कीजिए, ठीक है। तो आई होप ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी बेटा। ये चीज़ें जो है एग्जामिनर देखता है, उसके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो आपका पूरा पेपर निकाल के पढ़ेगा और देखेगा, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ होती हैं जिनसे एग्जामिनर अंदाज़ा लगा लेता है कि ये बच्चा कितने ओवरऑल एवरेज का है, sixty percent, seventy percent, eighty percent, ninety percent, ठीक है। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। कुछ भी चीज़ आपको डाउट लगती है, कोई भी आपको ओपिनियन हो, कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट में मुझे मेंशन कर सकते हैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सुंदर अपडेट के साथ। Thank you so much for watching, bye bye.